ऑलराइट सो यार आज की इस वीडियो में हम लोग जेएस इंटरव्यू सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए डे ट्वेंटी के अंदर बात करने वाले हैं कि यार सपोज that मेरे पास दो तीन एरे हैं javascript के अंदर, ठीक है, javascript प्रोग्राम के अंदर, और मुझे उनमें से कोई यूनिक वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ। पहले तो एरे के अंदर जो आइटम्स होंगे वो सेम सेम हो सकते हैं। अब उनमें से मुझे कोई यूनिक वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो वो चीज़ मैं किस तरीके से कर सकता हूँ, इसके बारे में आज हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। और आपको इंटरव्यूअर भी पूछ सकता है इंटरव्यू के अंदर कि ये चीज़ आप लोग किस तरीके से कर पाओगे, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले करेंगे क्या, एक नई फाइल क्रिएट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप समझते हैं इस चीज़ को करना। मैं लिखूंगा day twenty dot J S, ठीक है। आप लोग देख सकते हो day twenty dot J S नाम से मैंने एक फाइल क्रिएट कर ली है। जल्दी से मैं यहाँ पे दो तीन एरे क्रिएट कर लेता हूँ। ऑलराइट, सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे array one, array two, array three, इस तरीके से मैंने तीन एरे यहाँ पे क्रिएट कर लिए हैं, जिसके अंदर फोर फाइव, देखो ये कुछ आइटम्स इस तरीके से रखे गए हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि इसमें डेटा यूनिक हो, इसमें ज़रूर, अ, डेटा सेम सेम है। देखो एरे वन के अंदर भी फोर है, एरे थ्री के अंदर भी यहाँ पे फोर है, और फाइव सिंपल आपका, अ, एरे वन के अंदर भी है, एरे टू के अंदर भी आपको मिल जाएगा, एरे थ्री के अंदर भी मिल जाएगा। लेकिन जो डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ पे हो रही है, मतलब जो डुप्लीकेट वैल्यू कॉपी हो रही है, मतलब एरे वन के अंदर भी वही है, एरे टू के अंदर भी वही है, एरे थ्री के अंदर भी वही है। तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले ये जो तीन एरे अलग अलग एरे हैं इनका मुझे एक एरे बनाना है, ठीक है। और उनमें से मुझे क्या करना है, जो डुप्लीकेट वैल्यू हो रही है, मतलब जो बार बार कोई वैल्यू रिपीट हो रही है, उसको मुझे यहाँ पे हटाना है और एक यूनिक वैल्यू मुझे यहाँ पे क्रिएट करनी है, एक यूनिक एरिया मुझे उससे क्रिएट करना है। तो आज का मेरा सिंपल सा टास्क ये है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले ऐसा करूँगा, एक सबसे पहले फंक्शन लिखूँगा। मैं लिखूँगा const uni, इस तरीके से कुछ भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे uni equals to fat arrow function कुछ इस तरीके से यहाँ पे पास कर दिया मैंने। ओके, अब मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा let रियल डेटा या फिर न्यू एरे नाम से मैं एक काम करता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ। इस तरीके से मुझे एक एरे क्रिएट करना है। तो गाइज मैंने आपको बता रखा है स्प्रेड ऑपरेटर, स्प्रेड ऑपरेटर का वीडियो मैंने रिएक्ट जेएस की सीरीज़ के अंदर भी डाल रखा है और javascript की सीरीज़ के अंदर भी मैंने इस चीज़ को डाल रखा है। तो आप लोग करोगे क्या, आप लोग लिखोगे ट्रिपल डॉट्स इस तरीके से, ठीक है, और आप लोग यहाँ पे एरे वन पास कर दोगे। ओके, आप लोग एरे वन पास कर दोगे, कोमा दोगे, आप लोग अगेन ट्रिपल डॉट लिखोगे एरे टू के लिए, तो मैं लिख दूंगा सिंपल एरे टू के लिए again triple dot comma and इसी के साथ again triple dot and array three. Perfect, इतना करना है। अब ये क्या होगा, ये बेसिकली ये जो न्यू एरे में इस तरीके से spread operator array one, spread operator array two, spread operator array three लिख रहा हूँ ना, तो इसका मतलब ये है कि एक एरे बन चुका है। अब ये तीन एरे थे पहले के केस में, लेकिन अब इन तीनों का एक एरे बन चुका है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप लोग देख सकते हो, मैं कंसोल डॉट लॉग करूँगा इस न्यू एरे को, ठीक है, और मुझे इस फंक्शन को कॉल भी तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इस तरीके से यूनिक कर दूंगा, ठीक है, इस फंक्शन का नाम यहाँ पे इस तरीके से पास कर दूंगा, फाइल को सेव करूंगा। इस वाली फाइल को रन करने के लिए मैं लिखूंगा सी एल एस ऑलराइट, और मैं लिखूँगा node and day twenty dot J S, और जैसे मैं एंटर मारूंगा सर आप लोग देख सकते हो मेरे सामने एक कंप्लीट एरे बन चुका है, जिसके अंदर यहाँ मतलब एरे वन के अंदर जो फोर है ना, यहाँ से लेके एरे थ्री का जो लास्ट वैल्यू फाइव, ये देख सकते हो फाइव, यहाँ तक का एक कंप्लीट एरे बन चुका है। ये तीन एरे थे। अब हम लोगों ने बेसिकली आपको ऐसा कुछ करना होना कि मतलब अलग-अलग एरे हैं और उसका आपको कॉम्बिनेशन चाहिए, मतलब एक एरे के अंदर चाहिए तो सारे आइटम्स, तो आप लोग कुछ इस तरीके से कर सकते हो। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। और भी तरीके हैं करने के, लेकिन एक बेसिक सा ब्यूटीफुल सा तरीका ये भी है, आप लोग इस तरीके से भी कर सकते हो इसको। अब मुझे करना क्या है, मुझे करना ये है कि देखो फोर यहाँ पे भी रिपीट है, फोर यहाँ पे भी है, मतलब जो डुप्लीकेट वैल्यू हो रही है ना उनको मुझे एक वैल्यू चाहिए उनकी, मतलब फोर यहाँ पे भी है और फोर यहाँ पे भी, तो मुझे फोर हटाना है फिर एक, ठीक है, इस तरीके से, मतलब वो डुप्लीकेट वैल्यू मुझे इस एरिया के अंदर चाहिए नहीं। तो हम लोगों ने ऑलरेडी देख रखा है न्यू एंड सेट, हम लोगों ने पिछले वीडियो के अंदर या फिर हम लोगों ने इस सीरीज़ के अंदर कहीं ना कहीं बात की, आप लोग ज़रूर चेकआउट करना। उसके अंदर भी मैंने आपको बताया था कि न्यू सेट जो मेथड होता है वो क्या करता है। तो आप लोग किस तरीके से कर सकते हो इस चीज़ को, आप लोग लिख सकते हो सिंपली रिटर्न इस तरीके से और एरे इस तरीके से, मतलब एरे तो चाहिए मुझे एक, तो मैं इस तरीके से लिखूंगा एरे रिटर्न करो एक एरे। इसके अंदर क्या करोगे आप लोग, स्प्रेड ऑपरेटर लिखो, ये बड़े काम की चीज़ होती है गाइज। आप लोग लिखोगे स्प्रेड ऑपरेटर एंड लिखोगे new and set, set S capital होगा इस तरीके से। अब सेट क्या होता है, सेट में हम लोग डुप्लीकेट वैल्यू असाइन नहीं कर सकते, ठीक है। देखो एरे के अंदर तो हम लोग डुप्लीकेट वैल्यू असाइन कर सकते हैं, मतलब हम लोग इसके अंदर कोई और भी वैल्यू सेम सेम हम लोग रख सकते हैं, जैसे थ्री यहाँ पे है तो थ्री और भी मैं यहाँ पे रख सकता हूँ। लेकिन ये जो न्यू सेट होता है इसके अंदर हम लोग डुप्लीकेट वैल्यू असाइन कर ही नहीं सकते। तो ये जो न्यू एरे है, ठीक है, मतलब यहाँ पे जो डुप्लीकेट वैल्यू असाइन हो रही है, इस न्यू एरे को मैं यहाँ पे इस सेट के अंदर पास कर दूँ तो काम मेरा बन जाएगा। मैं यहाँ पे इस तरीके से न्यू एंड सेट लिख न्यू एरे लिख देता हूँ, ठीक है, ओके। और मुझे कंसोल कराना पड़ेगा अभी यूनिक को, तो मैं लिखूँगा सिंपल कंसोल डॉट लॉग और इस यूनिक को मैं यहाँ पे इस तरीके से कंसोल करा दूंगा। ओके, सेव करते हैं, ठीक है, बस इतना ही करना था। अगर आपको डुप्लीकेट वैल्यू निकालनी है तो आप लोग इस तरीके से इसको कर सकते हो, बस इतना ही करना, सी एल एस करना है और इस वाली फाइल को आपको रन करना है। सो थ्री टू वन excellent, आप लोग देख सकते हो four five seven two three one eight nine six, ठीक है। तो आप लोग मुझे बताओ यार ये चीज़ आपको कैसी लगी, ये चीज़ आपको कैसी लगी गाइज। आप लोग इस तरीके से इस चीज़ को कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको मतलब ये जो इस तरीके से डेटा मतलब सही नहीं है, आपको मतलब नाइन कहीं पे है एंड एट कहीं पे है, वन देखो यहाँ पे है। तो मतलब आपको ऑर्डर वाइज डेटा चाहिए इस आइटम के अंदर, इस एरे के अंदर, ठीक है, इस लिस्ट के अंदर। तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग यहाँ पे डॉट सॉर्ट मेथड का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं अगर यहाँ पे डॉट सॉर्ट लिखता हूँ इस तरीके से और इस तरीके से मैं इसको करता हूँ, तो ये क्या करेगा, ऑर्डर वाइज आपको डेटा लेके आएगा, सॉर्टिंग कर देगा। मतलब अभी वन है ना, तो वन सबसे पहले आएगा, उसके बाद में उसमें क्या मिलता है, टू उसको मिला तो टू प्रिंट आउट कर देगा, थ्री कर देगा, फोर कर देगा, कुछ इस तरीके से। सी एल एस करते हैं, फिर सी एल एस की कोई नीड नहीं, आपको मैं दिखाता हूँ, इंटर मारता हूँ। ये देख सकते हो पहले के केस में कुछ इस तरीके से था, लेकिन अब देखो one two three four five six seven eight nine, तो ये आप लोग देख सकते हो। देखो कितना यहाँ पे था, कितना हम लोगों ने कम कर लिया इसको, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इस चीज़ को कर सकते हैं। तो आज के लिए गाइज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you guys so much, take care, bye bye.